ये connectivity शिर्फ ट्रांस्पोर्ट का नहीं बल्कि प्रगती और सामाजिक विकाज घाबी नया रास्ता बनाएगा भारत को विक्सित और आत्म निर्भर बनाने के लिए रधान मंतरी श्री नरेंदर मोधी जी के नेत्रतु में बीते दस सालों में अभुद्पूर्व गती और बड़े पैमाने पर बुनियादी सुविधाओं का निर्मान किया गया है महाराष्टर में डबल इंजन सरकार ने मुंबई में लगभग 6,000 करोड की लागत से गोरे गाओं मुलून जोड रस्ता परियोजना को रफ्तार प्रदान की है ये परियोजना 12,20 किलोमीटर लंबी और 45,70 मीटर चोड़ी होगी जिसमें कुल 6,65 किलोमीटर लंबाई वाली सुरंग शामिल है इससे गोरे गाओं मुलून के बीच की यातरा का समय एक घंटे कम होगा और साथ ही इंधन की भी काफी बचत होगी जोगेश्वरी विक्रोली लिंक रोड की तुलना में 8,8 किलोमीटर दूरी कम होगी सुरंग में अगनी सुरक्षा व्यवस्था, स्टॉम वाटर ड्रेनेज, सीसी टीवी और दोनों और नियंतुरंड कक्ष आदी सुविधाएं दी गई है वन्य जीव, जलाशे और पेड़ों को हानी पहुंचाए बगार किये गए इस आधुनिक डिजाइन से हर साल लगबग 22,000, 400 मेटरिक टन कार्बन उत्सरजन कम होगा इस महत्वा कांग्शिप परियोजना का भूमी पूजन आज माननिय प्रधान मंत्री जी के करकमलों से हो रहा है जिस यात्रा में पहले कई गंटे लगते थे, अब वही यात्रा कुछ मिनीटों में हो जाया करे मुंबई और महराष्टर के विकास यात्रा की इस कड़ी में एक और नया अध्याय जोड रही है ठाने बोरिवली ट्विन टनल परियोजना इस परियोजना से मुंबई करों के लिए आधुनिक शहरी यातायात सुनिश्चित होगी ठाने घोडबंदर मार्ग से वोरिवली के 23 किलोमिटर यात्रा की दूरी को दै करने में लगबख एक से डेड़ धंटा लगता है इस परियोजना से यही यात्रा केवल 12 मिनट में संभव होगी 11.8 किलोमिटर का होने वाला ये मार्ग भारत के सबसे बड़े और लंबे अर्बन टनल के रूप से जाना जाएगा दोनों धिशाओं में परिवहन के लिए दो और आपातकालिन स्थिती के लिए एक मार्ग बनाया जाएगा हर 300 मीटर के बाद टनल्स को जोडने वाले क्रोस पैसेजिस बनाये जाएगे अंतरराश्ट्रिय माननेता प्रात्त, वेंटिलेशन सुविधा, अगनी शमन प्रणाली, स्मोक डिटेक्टर्स और LED सूचिना पट से टनल परिपूर्ण होंगे 16,600 करोड के बजट से निर्मान होने वाले ये भूमिगत मार्ग की कारण CO2 का उत्सरजन सालाना 1,50,000 मेटरिक टन से कम होगा और राश्ट्रिय उद्यान की जैव विविधिता की सुरक्षा और सम्वर्धन संभव होगा माननिय प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जी के नेतरतु में आज हमें एक नए विकास पर्व में प्रवेश कर रहे हैं आज भारत के यशस्वी प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोधी जी महराश्ट्र को दे रहे हैं अनेक रेल परियोजनाव का उपहा प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी द्वारा आज किया जा रहा है कल्यान याड री मॉडलिंग का शिला अन्यास आज 113 करोड रुपे के निवेश से तयार होने वाले कल्यान याड री मॉडलिंग से रेल यात्रियों को बहुत लाब मिलेगा साथ ही 27 करोड रुपे के निवेश से तुर्भे में बनने जा रहे गती शक्ती मल्टी मॉडल कारगो टर्मिनल का शिला अन्यास किया जाएगा इसके अलावा प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी 52 करोड रुपे के निवेश से छत्रपती शिवाजी महराश्ट तर्मिनस पर विस्तारिद प्लाटफॉर्म 10 एवं 11 और 64 करोड रुपे के निवेश से लोगमानी तिलक तर्मिनस पर बने नए प्लाटफॉर्मों को राष्ट्र को कर रहे हैं समरपान इन दोनों रेलवे स्टेशनों पर बड़े प्लाटफॉर्म उपलब्द होने से जहां लंबी ट्रेनों के परिचालन का मार्ग प्रशस्त होगा वही यात्रियों को ट्रेनों में चड़ने उतरने में भी आसानी होगी ये रेल परियोजनाएं रेल यात्रियों के सफर को सुगम और सुविधा जनक बनाएं भारत के दूर दर्शी प्रधानमंतरी माननिय श्री नरेंदर मोधी जी की सरकार ने पिछले एक दशक में युवाओं के लिए कई नए उपक्रमों का आगाज किया है और इसी श्रिंखला में महराष्टर के युवाशक्ति को सही दिशा देने हे तू महराष्टर सरकार प्रधानमंतरी नरेंदर मोधी जी के करकमलों से मुख्यमंतरी युवा कार ये प्रशेक्शन परियोजना का शुभारंब कर रही है इस परियोजना के माध्यम से उद्योग जगत को अधिक्तम कुशल कारी कर देना तथा युवाओं को ज्यान के साथ प्रक्तिक शरूप से काम का अनुभव और स्टाइपेंट प्रदान करना ऐसा दोहरा लक्ष है इस दोहरे लाव को ध्यान में रखते हुए महराश्ट्र सरकार लगबग 5.5 तरोड रुपियों का निमेश करने जा रही है जिस से कम से कम 10 लाख युवाओं को काम तथा स्टाइपेंट दिया जाएगा 12 वी पास विद्यार्थी को 6,000, ITI या डिपलोमा की ये युवा को 8,000 और डिगरी या पोस्ट डिगरी धारक को 10,000 रुपियों का स्टाइपेंट दिया जाएगा मोदी जी की युवाओं के प्रती आस्था को सर आंखों पर रखते हुए ये मुख्यमंतरी युवा कारिय प्रशिक्षन परियोजना, सरकारी, गैर सरकारी, उद्योग तथा विभिनक शेत्रों में आवश्यक रुजगार के निर्मान में नील का पत्थर साबित होगी माननिय प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी के मार्ग दर्शन में और महाराष्टर के माननिय मुख्यमंतरी श्री एकनाजी शिंदे, उपमुख्यमंतरी श्री देवेंदर जी भड़नवीस और उपमुख्यमंतरी श्री अजित दादा पवा, इनके नेतरित में महाराष्टर सम्रिद्धी की ओर तेजी से बढ़ रहा